एक लुक क्रिएट किया। गुड मॉर्निंग, मेरा गुड्डा यहाँ पे सुबह सुबह देखो उठ कर के एकदम फ्रेश मूड में बैठा हुआ है सबको गुड मॉर्निंग बोलने के लिए।
हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to the channel in Saumya's world. और मैं हूं सौम्या। सो कैसे हैं आप लोग, मेरे साथ शेयर करना। एंड आज का व्लॉग मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ। अभी बस मैं जस्ट सो के उठी हूँ एंड सबसे पहले मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया है।
अभी ना पंद्रह मिनट पहले वेदर पूरी तरीके से डिफरेंट था, हल्की हल्की बारिश भी हो रही थी और खूब सारे बादल थे, लेकिन अभी फिर से पूरा चेंज हो गया, जैसे नॉर्मल हो गया है और धूप भी निकल आई है। मतलब इस टाइम पे इतनी ही धूप निकलती है और फिर उसके बाद में तो बहुत तेज़ से धूप आई थी। एंड स्कूल बसेस भी देखो यहाँ पर आ गई हैं, बच्चे अपने अपने स्कूल जा रहे हैं। एंड एक दिन मैंने व्लॉग में बताया था कि मैंने D I Y hair oil लगाया हुआ है। सो आपने पूछा था कि किस चीज़ से बनाया है, तो ये है वो प्लांट, ये एक बेल के जैसे होता है, हम लोग इसे घमरा बोलते हैं, इसे भृंगराज भी बोला जाता है। ये मैंने अपने घर से मंगाया था, तो इसी की पत्तियों से और वो ऑयल के साथ में मिक्स करके मैंने एक ऑयल बनाया था। सो मैंने वही लगाया हुआ था। एंड आपने पूछा तो मैंने कहा कि चलो अभी मेरे को याद आ गया, मैं बालकनी में थी कि मैं आपको ये भी दिखा देती हूँ। एंड ना यहाँ पर देखो मैंने सारे अपने ब्लैंकेट इकट्ठे करके रखे हैं क्योंकि अभी इनको ड्राई क्लीन के लिए देना है, तो मैंने सारे बाहर ही रख लिए थे कि चलो अब ये भी हो जाएगा एक काम। <laughs> Then फिर उसके बाद में डस्टिंग वगैरह मैंने पूरे घर की कर दी थी, क्योंकि ना झाड़ू पोछा होने से पहले अगर डस्टिंग हो जाती है तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। अ, वैसे हमारे यहाँ डेली तो नहीं हो पाती है क्योंकि ना ये सारी चीज़ें आजकल बेटियों के ऊपर डिपेंड करती हैं, वो जब सोती है जब जगती है जिस तरीके से, तो जब जैसे टाइम होता है, कुछ मतलब रूटीन नहीं कि हाँ इस टाइम पे यही होना है, ऐसा कुछ नहीं है, जब जिस ना जब जो टाइम मिलता है उस टाइम पे होता है। और फिर इसके बाद मैं किचन में आ गई थी। एंड यहाँ पर सुबह का थोड़ा बहुत ब्रेकफास्ट बन चुका है। एक्चुअली भाई मेरा ऑफिस जाता है तो उसके लिए यहाँ पर बन चुका है। Then अभी हमारा बनेगा। एंड आज ऑमलेट बनने वाला है। सो मैं किचन में आई हूँ, वरना मम्मी ये सारी चीज़ें कर देती हैं। एक्चुअली क्या है ना, मम्मी अंडा छूती नहीं है, अंडा बनाती नहीं है, अंडा खाती नहीं है और ना ही वो अंडे का कुछ काम करती हैं। सो आज वही बनने वाला है। तो पहले मैं अपना किचन थोड़ा बहुत क्लीन कर दूँगी, क्योंकि ना अगर ना काउंटर टॉप में बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो मुझसे कुछ काम नहीं होता है। एंड आपने देखा होगा कि जब भी मैं किचन में रहती हूँ तो मैं चीज़ें इधर उधर रखती रहती हूँ। मतलब मुझे बस ये होता है कि काउंटर टॉप में बहुत सारी चीज़ें होती हैं तो बस मेरे को ये डर रहता है ना कि कुछ चीज़ें गिर जाती हैं, मेरे से बहुत सामान टूटता है, गिरता है। तो वही मैंने थोड़ा बहुत क्लीन कर दिया था जो भी चीज़ें फैली थी, क्योंकि अभी टाइम था। एंड एक्चुअली आज ऑमलेट बनना था और वो मेरे से बनता नहीं है। एग वगैरह बॉयल करने होते हैं तो मैं कर देती हूँ, लेकिन ये ऑमलेट हो गया, चीला हो गया, डोसा हो गया, ये सारी चीज़ें ना मुझसे बनती नहीं है। मैं कोशिश भी करती हूँ बट फिर वो नहीं बनती है। तो अभी मैंने ना कोशिश करना ही छोड़ दिया है क्योंकि मुझे पता है कि वो मेरे से नहीं होगा। तो वो हस्बैंड बनाने वाले हैं, तो अभी वो सो के नहीं उठे थे, तो मैंने कहा चलो मैं ये सारी चीज़ें कर देती हूँ, फिर उसके बाद में वो उठेंगे, फ्रेश वगैरह होंगे, तब तक ये चीज़ें बनेंगी, तब तक मैं ना थोड़ा बहुत तो काम कर लेती हूँ। एंड ना सब्ज़ी वगैरह भी सुबह में ही बन गई थी, क्योंकि वो होता है जिस टाइम पे जिसको जो टाइम मिलता है बस उस टाइम पे मम्मी ने बना दी थी। एंड इस टाइम पे मम्मी फिर बेटू को लिए थी, क्योंकि अगर मैं किचन में हूँ तो वो उसको लिए होती हैं और अगर वो कुछ कर रही होती हैं तो मैं उसको लेकर के रहती हूँ। एक, एक इंसान तो मतलब उसकी ड्यूटी पे चाहिए होता है। एंड फिर इसके बाद में मैंने चॉपिंग कर ली थी, जो चीज़ें चाहिए थी मैंने मतलब सारी चीज़ें रेडी कर ली थी। अदरक लहसुन का पेस्ट एंड ये हरा मिर्च था एंड प्याज था थोड़ा सा और हरा धनिया, ये सारी चीज़ें कट कर ली थी। एंड फिर उसके बाद में हस्बैंड ने मेरे बना दिया था। एंड मेरे को ना, मैं आपको अंडे से जुड़ी एक बात <laughs> बताती हूँ। इससे पहले जो मेरी प्रेगनेंसी हुई थी, जो मेरा मिसकैरेज हुआ था ना, तब से मुझे अंडे से पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा एलर्जी है। मैंने ये पूरा टाइम एग नहीं खाया, एग करी, एग बिरयानी, मतलब मैं जो चीज़ें आपको वीडियोज़ में दिखाती थी मैंने नहीं खाए हुए थे। लेकिन अभी मैंने स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि ना एक टाइम पे मुझे थोड़ी सी वीकनेस लगने लगी थी। सो मैंने कहा कि नहीं चलो अभी स्टार्ट करते हैं। तो आज मैंने शायद से डेढ़ दो साल के बाद में आज मैंने खाया होगा, इससे पहले नहीं खाया।
इनकी यहाँ पर हो चुकी है मालिश। <laughs> और ये अभी सो रही है, अभी थोड़ी देर जग गई। मैंने बात करी ना तो ये तुरंत जग गई।
एंड फिर इसके बाद में फ़्लिपकार्ट से आया था मेरा कुरियर। ये मैंने ऑर्डर किया था टोटे काइंड ऑफ बैग, जो कि मुझे रिसीव हो गया है। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी स्पेसियस है। एक्चुअली ना मेरे को अभी जब मैं कहीं भी जाती हूँ, थोड़ी भी देर को जाओ तो बेबी का थोड़ा बहुत सामान तो हो जाता है जो मुझे लेना पड़ता है। एंड फर्स्ट टाइम मैंने इस टाइप का बैग लिया है। मुझे ये पर्सेस या बैग वगैरह का बहुत ज़्यादा शौक़ नहीं है, मैं बहुत ही रेयर लेती हूँ, लेकिन अभी तो मुझे लेना पड़ेगा क्योंकि इसका सामान कहीं तो रखना पड़ेगा। सो मुझे काफ़ी क्यूट एंड कलरफुल सा लगा। एंड जिसके टैसल है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। एंड इसके साथ में ना एक कॉइन बैग भी मुझे मिला था, जो कि मैं जब इसे देख रही थी तो मैंने उसे नहीं देखा था, वो दूसरे पैकेट में था। एंड ये ओवरऑल काफ़ी अच्छा है, इसकी क्वालिटी अच्छी है, फिनिशिंग वगैरह भी अच्छी है। सो आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर। Then फिर इसके बाद मैंने नहाया था, आज मैंने हेयर वॉश किया है। एंड ना मैं एडिट कर रही हूँ और बेटी यहाँ पर खेल रही है, तो सो that वो उसको आपको थोड़ी बहुत सी आवाज़ें आ रही होंगी। एंड ना मेरा इस टाइम पे हेयर फॉल इतना ज़्यादा हो रहा है कि मैं आपको क्या बताऊँ, मतलब ये पूरा टाइम मेरा हेयर फॉल होते होते हो गया। जब से मेरी प्रेगनेंसी हुई है तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर से मेरा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो गया था। Then इसके बाद में ये डिलीवरी तक ऐसे ही कंटिन्यू चला। एंड फिर डिलीवरी के बाद में थोड़ा सा कम हुआ था, तो मुझे लगा था कि नहीं अभी ठीक हो गया, लेकिन अभी ये दस पंद्रह दिन से वापस से इतना ज़्यादा हो रहा है कि मैं परेशान हो गई हूँ। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि यार अब तो मेरे बिल्कुल बाल भी नहीं बचेंगे।
एंड देखो ना आप कितने ज़्यादा पतले बाल हो गए हैं। इनका लंबाई थोड़ी सी हो गई है एक्चुअली ना लेंथ, क्योंकि मैंने कटवाया नहीं है काफ़ी टाइम से, सो that थोड़े से लंबे हैं, अदरवाइज़ ये बहुत ही पतले हैं एंड डैमेज हो गए हैं। एंड फिर इस तरीके से थोड़ा बहुत काम किया और फिर लंच का टाइम हो गया था। एंड लंच में आज हमारे यहाँ पे बना था मटर की और आलू की सब्ज़ी। मुझे इसके साथ में ना राइस बहुत ज़्यादा पसंद है, सो आज मैंने रोटियाँ नहीं खाई हुई थी, ब्लेस you. सो आज मैंने रोटियाँ नहीं खाई हुई थी, मैंने यहाँ पे अचार लिया था थोड़ा सा, और ये मुझे बहुत ज़्यादा इसका कॉम्बिनेशन पसंद है।
लंच वगैरह करने के बाद में मैंने थोड़ी देर से आराम किया और फिर एक शॉर्ट्स वीडियो के लिए एक लुक क्रिएट किया जो कि आपने मेरे चैनल में देखा होगा। और अभी मैं ये सारी चीज़ें रखूँगी। सो, जो चीज़ें होती हैं, जो मेरी डेली लाइफ होती है, actually I am daily vlogger, तो जो चीज़ें होती है वो मैं आपको दिखाती हूँ, जो चीज़ें मैं करती हूँ। एंड अभी मैं जो कुछ करूँगी, क्योंकि अभी थोड़े बहुत घर के काम करने हैं एंड बेटू इस टाइम पे मम्मी के पास में है। सो, जब भी मैं ये वीडियोस वगैरह करती हूँ जिस दिन, तो वो मम्मी के पास भी ही रहती है, उसको मैं मम्मी के पास में दे देती हूँ। सो, वो वहीं पे फीड वगैरह लेकर के सो रही होगी या फिर खेल रही होगी। तो अभी मैं ये सारी चीज़ें अरेंज करूँगी एंड फिर इसके बाद में किचन में चलते हैं, कुछ बनाते हैं चटपटा सा, क्योंकि आजकल मैं बहुत ज़्यादा अनहेल्दी चीज़ें खा रही हूँ। तो चलो अभी कुछ तो हेल्दी हेल्दी बनाएंगे। एंड ये बताओ किस तरीके से लग रहा है। <laughs> मैंने ना ये स्टोन वाला बिंदी होता है ना, उसको यूज़ किया था। एंड ऐसे मुझे, आप बताना आपको कैसा लग रहा है, मतलब मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि ये रियल नहीं है, एकदम से रियल जैसा फील आ रहा है ना, और मुझे अच्छा लग रहा है अपनी नाक में। अभी तक मैंने पहना नहीं है एंड शायद से फर्स्ट टाइम होगा कि मैंने इस तरीके से ट्राई किया है, इससे पहले मैंने कुछ नहीं किया था। तो चलो इसकी <laughs> ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें अरेंज करती हूँ और फिर किचन में मिलते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या मैंने फैला के रखा है। आज काफ़ी सारी चीज़ें नहीं है, थोड़े सा ही, क्योंकि बहुत सिंपल सा लुक क्रिएट किया था मैंने, सो उस तरीके से है। एंड ये देखो पीछे अभी ये बेबी के कपड़े हैं जो कि धूप पे थे, तो वो मैं लेके आई हूँ। तो ये सारी चीज़ें रखूँगी, कपड़े रखूँगी, और भी जो छोटे छोटे से काम है, बेड वगैरह क्लीन करना है, वो सारी चीज़ें कर दूँगी, क्योंकि अभी इसमें बेटू सोएगी, लेटेगी। फिर इसके बाद में मैं आपसे मिलती हूँ।
मैं आई थी ना बैल्कनी में करी पत्ता लेने, और ना जब मैं यहाँ जाती हूँ तो फिर मुझे अंदर <laughs> जाने को मन नहीं करता है, खुला खुला सा अच्छा लगता है। लेकिन ना ये इतना ज़्यादा स्पेसियस भी नहीं कि यहाँ पे आप ज़्यादा देर वॉक कर लो, अगर थोड़ी देर करो तो फिर वो सर घूमने लगता है, चक्कर सा आने लगता है। फिर इसके बाद में मैंने अपने करी पत्ता लिए एंड तब तक अगेन मेरा एक पार्सल आ गया था जो कि मीशो से आया था। अ, मैंने एक कॉटन का ब्लाउज़ मंगाया था। एक्चुअली ना जो मेरे सारे ब्लाउजेज़ हैं वो अभी फिटिंग पे नहीं आ रहे हैं एंड मैं सोच रही थी कि मैं उनको दूंगी, लेकिन मैंने कहा तब तक एक मंगा करके रख लेते हैं, क्योंकि कभी होता है ना अचानक से आपको पहनना पड़ जाए। सो ये मैंने मंगाया था, मुझे देखने में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट जो इसका क्वालिटी है वो उतना अच्छा नहीं था एंड फिटिंग भी कहीं से बहुत ज़्यादा लूज़ था और कहीं से टाइट था। सो मैंने इसका डाल दिया है रिटर्न। एंड अब आते हैं अपने किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ पोहे का चिवड़ा।
तो उसकी ही तैयारी मैंने करके रखी है। एक्चुअली ना शाम के टाइम पे कुछ मंचिंग का मन करता है और फिर ना आजकल मैं बहुत ज़्यादा अनहेल्दी चीज़ें खा रही हूँ, सो that मेरा वेट भी काफ़ी ज़्यादा गेन हो रहा है और अगर ये इसी तरीके से चलता रहा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो मैंने कहा कि चलो कुछ हेल्दी स्नैक बना करके रखते हैं, शाम को मन करता है तो फिर मैं वही खाऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने काजू अपने रोस्ट कर लिए हैं थोड़ा सा घी डाल के, और फिर इसके बाद में पैन में डाला है ऑयल और जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी फली दाना। इनको भी मैं अच्छी तरीके से फ्राई कर लूँगी और फिर इसके बाद में अपना चिवड़ा बनाते हैं। एंड ना मैंने काफ़ी टाइम से कुकिंग नहीं की है, मतलब जो पूरा प्रेगनेंसी पीरियड हो गया इसमें तो मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है। सो जो मेरी जो हैबिट है ना वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है, तो अब मैं चीज़ें स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने इनको भी फ्राई कर लिया है। फिर इसके बाद में मैंने डाला है करी पत्ता, करी पत्ता के बाद में डाला है हल्दी एंड थोड़ा सा इसको मिक्स करके फिर इसमें डाल दिया है पोहा और इसको इस तरीके से ऐसे फ्राई कर लेना है और फिर नमक डालना है आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखा था मैंने। फिर इसके बाद में इसमें अपना फली दाना और काजू डाल दिया है और जो भी चीज़ें आपको डालनी है वो आप डालो, आप इसमें काजू स्किप भी कर सकते हो। मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए ये चीज़ें डाल दी हैं। तो आप चाहो तो ये डालो, अगर आप या फिर इसके अलावा आपको और भी कुछ भी चीज़ें डालनी है तो आप वो भी डाल सकते हो। एंड ना मैंने यहाँ पे राई नहीं यूज़ की थी क्योंकि मेरे पास में थी नहीं। अब राई डाल के जब आप वो करी पत्ता डालते हो ना फिर उसके साथ में राई डालो तो वो और ज़्यादा टेस्टी लगता है, बट अभी मेरे पास में थी नहीं तो मैंने कहा कि चलो अभी इतना बना लेते हैं, फिर जब नेक्स्ट टाइम बनाऊँगी तो फिर मैं राई का यूज़ करूँगी। एंड अभी मैंने इसको ऐसे ही पैन में रखा हुआ है क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा फिर मैं इसको किसी कंटेनर में रखूँगी। एंड हो गया डिनर का टाइम और आज हमारे यहाँ पे बन रहा है यूपी का फेमस भकोसा, <laughs> शायद आपने नाम सुना होगा। इसको दाल फरा भी बोलते हैं एंड भी इसको काफ़ी सारे इसके नाम होते हैं। एंड ये हमारे यहाँ पे ना यूपी में बहुत ज़्यादा, कानपुर साइड तो बहुत ज़्यादा फेमस है, तो हम लोग इसको भकोसा ही बोलते हैं, बट कहीं कहीं पे इसको फरा बोलते हैं, गोझा बोलते हैं, पन गोझा बोलते हैं, बहुत सारे इसके नाम होते हैं। हमारे यहाँ पे भकोसा बोला जाता है। एंड ये मम्मी ने बनाया था। एंड इसकी रेसिपी मैंने शेयर नहीं की है क्योंकि ना मैं बेबी को लेकर के घूम रही थी और मम्मी इसको बना रही थी। एंड अगर मैं रेसिपी शेयर करती तो फिर मुझे परमानेंट वहीं खड़ा होना पड़ता एंड मुझे इसे बनाना भी नहीं आता है इसकी मैं आपके साथ में शेयर कर सकूँ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, अगर आपने खाया होगा तो आपको ज़रूर पता होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप बोलेंगे तो फिर मैं नेक्स्ट टाइम इसकी रेसिपी शेयर करूँगी। एंड ना जिसके साथ में आमचूर की चटनी बनती है ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। मतलब जो मेन रोल होता है ना इसमें वो चटनी का ही होता है, इतना मज़ा आता है। मैं तो ना ऐसे ही सूखी भी चटनी ऐसे चम्मच से खा लेती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। एंड मुझे वैसे भी आमचूर की चीज़ें, चटनी, ये सारी चीज़ें मुझे उसकी बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं।
सो, यहाँ पे बस हमारा वही बन रहा है और मैं वेट कर रही हूँ कि कब ये बने और मैं खाऊँ। हमारे यहाँ पे सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद है। ये पहले मम्मी ने ढक के पकाया था, फिर इसको थोड़ी देर से ऐसे खुला पकाया एंड फिर इसके बाद में इसको फ्राई भी किया जाता है। और ये है मेरा सुपर टेस्टी सा आज का डिनर। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था सच में, मतलब मज़ा आ गया था खा के, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया। एंड थोड़ा सा बचा भी था वो मैंने सुबह में खाया। और फिर इसके बाद में मैं आ गई थी नीचे वॉक करने। एंड आज फर्स्ट टाइम है कि मैं आई हूँ डिलीवरी के बाद। और डिलीवरी के बाद क्या, मैं तो प्रेगनेंसी टाइम में भी नहीं आई थी क्योंकि मेरा रेस्ट था। सो आज बहुत ज़्यादा लंबे टाइम के बाद में मैं शाम में नीचे आई हूँ। एंड मैंने सोचा है तो है कि मैं अब स्टार्ट करूँगी, डेली नहीं तो एटलीस्ट अल्टरनेट डेज़ पे तो मैं आऊँगी ही। <laughs> बाकी ये देखते हैं कि कब तक आती हूँ नहीं, वो सारी चीज़ें तो आपको मेरे ब्लॉग्स पे पता चलती ही रहेंगी। एंड ना ये इतने कलरफुल फ्लावर्स थे ना, मेरे को इतने ज़्यादा अच्छे लगती हैं ये सारी चीज़ें <laughs> देखने में।
वॉक करके आ गई हूँ मैं और अब करूँगी अपना स्किन केयर, क्योंकि आज मेरे फेस में थोड़ा सा मेकअप, थोड़ा सा क्या आज तो काफ़ी ज़्यादा मेकअप है मेरे फेस पे। मैंने दिन में एक मेकअप वाला वीडियो किया था, सो that अब मैं इसको पहले पूरा क्लीन करूँगी। एंड मैं ये पिलग्रिम का मिसेलर वाटर यूज़ करती हूँ जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से मेकअप रिमूव कर देता है। मतलब जितना भी मेकअप होता है बहुत ईजिली रिमूव हो जाता है इससे। और अभी इसके बाद में मैं अपना फेस वॉश कर लूँगी। सो, सारा मेकअप मेरा रिमूव हो चुका है। अब मैं फेस वॉश करके आती हूँ। फेस मैंने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है, अब कुछ भी मेकअप मेरे फेस में नहीं बचा है। एंड आज मैं कोई स्किन केयर नहीं करूँगी। आज मैं ये पिलग्रिम का जो स्लीपिंग मास्क है वो अप्लाई करने वाली हूँ। तो इसको एकदम क्लीन स्किन पे अप्लाई करते हैं। सो, आज मैं कुछ भी नहीं करूँगी, बस इसको अप्लाई करके और सो जाऊँगी। सो या that's it. Mask मैंने यहाँ पर अप्लाई कर लिया है और अब मैं सोने जा रही हूँ। So that's it for today. इस वाले व्लॉग वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। अगर ये थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। And thank you so much for watching. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हेल्दी रहिए, खुश रहिए। Good night.